Lawful consideration and object में पिछले सेशन में हम लोगों ने डिस्कस किया था stranger to consideration and stranger to contract. और स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट क्या है? ऐसा व्यक्ति जो कि कॉन्ट्रैक्ट में पार्टी नहीं है, ऐसे व्यक्ति को आप कहते हैं स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट। इसमें मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था जिसमें कि ए प्रोमिजर है और बी प्रोमिजी, और जो बी है वो ए को कुछ प्रॉपर्टी देता है और बदले में ए बी से वादा करता है, प्रॉमिस करता है कि ए जो है वो सी को, सी जो कि बी का फ्रेंड है, उसे पाँच हजार पर मंथ प्रोवाइड करेगा। यहाँ पर जो contract हुआ वो ए और बी के बीच में हुआ। सो, जो सी है, C is what? C is stranger to contract. C is stranger to contract, क्योंकि contract ए और सी के बीच में नहीं हुआ, इसीलिए A is stranger to contract. और जो स्ट्रेंजर टू contract होता है वो स्यू नहीं कर सकता, can not sue. Stranger to contract मुकदमा नहीं कर सकता। ये चीज हम कल डिस्कस कर चुके हैं। आज हमें इस टॉपिक को आगे ले जाना है और हमें देखने हैं exceptions to this rule. Exceptions to the rule that stranger to contract cannot sue. और इसमें हम क्या बात करेंगे कि जो जनरल रूल है वो ये कहता है कि जो स्ट्रेंजर टू contract है वो स्यू नहीं कर सकता, वो मुकदमा नहीं कर सकता। लेकिन जो एक्सेप्शंस हैं, जिनको हम अपवाद कहते हैं, ये एक्सेप्शंस ऐसी हैं जहाँ पे एक पर्सन जो है वो स्ट्रेंजर टू contract होते हुए भी स्यू कर सकता है।
जहाँ पर stranger to contract भी मुकदमा कर सकता है। ऐसे एक्सेप्शंस कितने हैं? ऐसे छह एक्सेप्शंस हैं, सिक्स एक्सेप्शंस, जहाँ पर एक व्यक्ति stranger to contract होने के बावजूद भी स्यू कर सकता है। फर्स्ट एक्सेप्शन क्या है इसमें? First exception, where a trust is created. Trust की बात हम पहले भी कर चुके हैं, एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। ये फादर है और ये फादर का ब्रदर है, that means ये ताया या चाचा है, और ये है सन। ये प्रोमिसर है और ये है प्रोमिजी। फादर अपनी जो प्रॉपर्टी है वो अपने भाई को दे देता है और अपनी प्रॉपर्टी भाई को देकर ये भाई को बना देता है उस प्रॉपर्टी का ट्रस्टी। ठीक है जी, जिसके हवाले में कोई चीज कर दी जाए उस चीज का ध्यान रखने के लिए वो इंसान ट्रस्टी बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अपना लैपटॉप आपको दे दिया कि तुम इसका ध्यान रखना, तो आप बन जाएँगे ट्रस्टी। ठीक है जी। और इस प्रॉपर्टी में से जो भी रेंट आए वो तुम मेरे बेटे को दे देना। फादर कहता है कि मैं तुम्हारे नाम पे ये प्रॉपर्टी कर रहा हूँ, तुम्हारे हवाले ये प्रॉपर्टी कर रहा हूँ, इस प्रॉपर्टी में से जो भी रेंट आए वो तुम मेरे बेटे को दे देना। तो जो बेटा है उसको बेनिफिट हो रहा है, सन is the beneficiary. जिसको फायदा पहुँच रहा हो उस ट्रस्ट की वजह से, उस पार्टी को कहते हैं हम बेनिफिशियरी। सो ये एक कंसेप्ट है ट्रस्ट का। ट्रस्ट क्या होता है? ट्रस्ट का मतलब क्या है? जहाँ पे एक पर्सन दूसरे पर्सन को अपनी कोई चीज दे दे ताकि उस चीज का वो इस तरह से इस्तेमाल करे कि उस चीज में से जो भी बेनिफिट हो वो आगे किसी और को ट्रांसफर कर दिया जाए, तो इसे आप ट्रस्ट कहते हैं। सो, यहाँ पर फादर ने अपनी जो प्रॉपर्टी है वो अपने भाई को दे दी है और उसमें से जो भी रेंट आएगा उसके भाई ने प्रॉमिस किया कि वो रेंट वो आगे बेटे को दे देगा। सो, यहाँ पे son is the beneficiary and father's brother is the trustee. जो contract हुआ वो किसमें हुआ?
हाँ जी, contract किसमें हुआ? चैट बॉक्स कहाँ है भाई A and B? Shubham and Manpreet says A and B. A and B तो है ही नहीं कहीं पर। Anju says father's and father's brother. Very good. Rukhsar, Abhishek, all of you are correct. Contract किस किसमें हुआ? Contract हुआ between father and father's brother. तो यहाँ पे stranger to contract कौन है? Stranger to contract कौन है? Son, Simranjeet, Anju, Shubham, Shabnam. Yes, son is stranger to contract. ये stranger to contract है। Stranger to contract sue नहीं कर सकता, लेकिन क्योंकि ये एक्सेप्शन है तो यहाँ पर stranger to contract भी स्यू कर पाएगा, can sue. यहाँ पर stranger to contract होने के बावजूद भी जो सन है वो स्यू कर सकता है। सो, ये एक फर्स्ट एक्सेप्शन है जहाँ पर ट्रस्ट की बात होती है, वहाँ पे जो बेनिफिशियरी होता है वो स्यू कर सकता है। This is the first exception. चलते हैं सेकंड पॉइंट ऑफ एक्सेप्शन पर। Marriage settlement of a minor. Marriage settlement of a minor. अब माइनर कौन है? एक नाबालिग इंसान को आप माइनर कहते हैं। और मैरिज सेटलमेंट क्या होता है? What is marriage settlement? Marriage settlement का मतलब होता है बच्चे के नाम पर संपत्ति कराने की शर्त। बच्चे के नाम पर संपत्ति कराने की शर्त। ठीक है जी। कभी-कभी क्या होता है, दो छोटे अठारह साल से कम उम्र के बच्चों की शादी कर दी जाती है, तो वहाँ पर बच्चों के फायदे के लिए जो प्रॉपर्टी है वो एक दूसरे के नाम पर करवाने की शर्त रखी जाती है, जिसे कि आप मैरिज सेटलमेंट के नाम से जानते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पर।
एक माइनर लड़की है, ये माइनर लड़की का फादर है, माइनर बच्ची का फादर है ये, और ये माइनर गर्ल का फादर इन लॉ है, ये सस, ये फादर है, ये ससुर है। और फादर और ससुर के बीच में contract हुआ है, और वो contract क्या है, यहाँ पर ये प्रोमिजर है और ये प्रोमिजी है। जो फादर इन लॉ है वो फादर से प्रॉमिस करता है। क्या प्रॉमिस करता है कि तुम मेरी बेटी को, माइनर गर्ल जो मेरी बेटी है उसको तुम हर महीने भत्ता दोगे, कुछ ना कुछ पैसे दोगे, अलाउंस, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ फिक्स्ड पैसे दोगे ताकि मेरी बेटी परेशान ना हो। ये केस है मैरिज सेटलमेंट का, जहां पर जो contract हुआ वो किसके बीच में हुआ, father and father in law के बीच में हुआ। जो माइनर गर्ल है, माइनर गर्ल है वो stranger to contract है। कल को अगर father in law minor girl को भत्ता ना दे तो क्या माइनर गर्ल स्यू कर सकती है? अगर जनरल केस होता तो स्यू नहीं कर पाती, लेकिन क्योंकि ये एक्सेप्शन वाला केस है तो यहाँ पर stranger to contract होने के बावजूद भी जो ये गर्ल है ये स्यू कर सकती है। Stranger to contract होने के बावजूद भी जो माइनर गर्ल है वो फादर इन लॉ को स्यू कर सकती है। Third exception, partition in joint Hindu family. कई फैमिलीज इकट्ठी रह रही होती हैं जिन्हें आप जॉइंट हिंदू फैमिली कहते हैं, जिसमें जो हेड ऑफ the family है उसे कर्ता कहते हैं और कर्ता के नीचे कर्ता के बेटे, कर्ता के पोते, इस तरह से जो लाइन बनती है उसे आप कहते हैं जॉइंट हिंदू फैमिली। कभी-कभी जॉइंट हिंदू फैमिली में हो जाता है बंटवारा, पार्टीशन। अब बंटवारे के टाइम पे कुछ ना कुछ फैसला किया जाता है, जैसे कि A B C three brothers हैं, थ्री ब्रदर्स हैं, एक्स करता है, करता कौन होता है? फैमिली का head, head of the family, head of the family को आप कर्ता कहते हैं।
और ए बी सी इस कर्ता के तीन बेटे हैं, जिसमें से जो सी है वो फाइनेंशियली वीक है, फाइनेंशियली एंड मेंटली, या आप कह लीजिए मेंटली वीक है। सी इज मेंटली वीक, दिमागी तौर पे थोड़ा सा कमजोर है जो सी है। लेकिन तीनों भाइयों में आपस में हो गया डिस्प्यूट, डिस्प्यूट हो गया, झगड़ा हो गया, और अब होने वाला है बंटवारा। सारी जो प्रॉपर्टी है वो तीनों भाइयों में बांट दी जाएगी और साथ ही साथ ए और बी में आपस में एक contract हुआ जिसमें ए और बी ने डिसाइड किया कि वो दोनों हर महीने सी को वन थाउजेंड रुपीज दिया करेंगे, क्योंकि जो सी है वो कोई काम नहीं कर सकता, मेंटली वीक है, वो कोई काम नहीं कर सकता। इसीलिए ए और बी ने आपस में डिसाइड किया, contract किया कि हम दोनों मिलकर सी को वन थाउजेंड रुपीज प्रति महीना दिया करेंगे। यहाँ पर सी कौन है? C is stranger to contract. कल को अगर ए या बी में से कोई वन थाउजेंड रुपीज देने के लिए इनकार कर दे तो क्या सी स्यू कर सकता है? stranger to contract होने के नाते कर तो नहीं सकता, लेकिन क्योंकि ये एक्सेप्शनल केस है सो यहाँ पर जो सी है वो स्यू कर सकता है। ये हुआ केस पार्टीशन, पार्टीशन का, कि जब पार्टीशन के जॉइंट हिंदू फैमिली में पार्टीशन होता है तो किसी तीसरे व्यक्ति को अगर फायदा हो रहा है तो वो स्यू कर सकता है stranger to contract होने के बावजूद भी। चौथा आता है contract of agency. Contract of agency की मैं आपसे पहले भी कई बार डिस्कशन कर चुकी हूँ कि यहाँ पर एक व्यक्ति है जिसको प्रिंसिपल कहते हैं और प्रिंसिपल की इंस्ट्रक्शंस पे जो दूसरा व्यक्ति है जिसको कि आप एजेंट कहते हैं वो प्रिंसिपल के बिहाफ पर काम करता है। ये है जी आपका प्रिंसिपल और ये है एजेंट, और प्रिंसिपल ने एजेंट से कह रखा है कि मेरे पास इतना टाइम नहीं है तो थर्ड पार्टीज के साथ ना तू ही डीलिंग करेगा, तीसरे व्यक्ति के साथ तू ही डीलिंग करेगा।
मेरे पास इतना टाइम नहीं है। सो, एजेंट क्या करता है, थर्ड पार्टीज के साथ contract करता है सामान बेचने के लिए, थर्ड पार्टीज के साथ contract करता रहता है सामान बेचने के लिए। कल को अगर ये थर्ड पार्टी पेमेंट देने से इनकार कर दे, पेमेंट देने से इनकार कर दे, तो क्या प्रिंसिपल इसे स्यू कर सकता है? Chat box, I want answers quickly. Principal इसे स्यू कर सकता है? Everyone is saying no, but Rukhsar is saying yes. Abhishek is saying yes. Simran, Neha, yes. ये जो पहले नो वाले थे बेटा, आप भूल गए हैं कि हम एक्सेप्शंस के पॉइंट्स कर रहे हैं। मेन इंसान तो प्रिंसिपल ही है, एजेंट तो सिर्फ प्रिंसिपल के बिहाफ पर काम कर रहा है। एजेंट तो सिर्फ प्रिंसिपल के बिहाफ पर काम कर रहा है, मेन पार्टी तो प्रिंसिपल ही है। सो, जब एजेंट थर्ड पार्टी के साथ contract कर रहा है तो वो किसके बिहाफ पर कर रहा है? प्रिंसिपल के बिहाफ पर कर रहा है। हाँ जी, हम मानते हैं कि contract जो है वो प्रिंसिपल के साथ नहीं हुआ, जो प्रिंसिपल है वो stranger to contract है यहाँ पर, लेकिन stranger to contract होने के बावजूद भी वो स्यू कर सकता है because this is an exception. Anshul says yes with a smile. Okay, fifth exception. Fifth exception is charge on immovable property. Charge on immovable property. Charge का मतलब क्या होता है? चार्ज का मतलब होता है गिरवी रखना, गिरवी रखना। और इमूवेबल प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? अचल संपत्ति। अचल संपत्ति के कुछ एग्जाम्पल्स बताइए मुझे। I want some examples of immovable property. क्या एग्जाम्पल्स हैं अचल संपत्ति के? शुभम, लैंड, बिल्डिंग, Rukhsar, machinery, very good. Fixed machinery जो होती है। Pooja, chair is not immovable property बेटा, आप चेयर को एक जगह से उठा के दूसरी जगह ले जा सकते हैं। So these are some examples of immovable property जिसको आप नहीं चला सकते। ओके जी। अब देखिए, आप इमूवेबल प्रॉपर्टी को गिरवी रख रहे हैं और किसी तीसरे के बेनिफिट के लिए। एग्जाम्पल देखिए, देखिए ए और बी, ए ने अपनी प्रॉपर्टी बी को दे दी और प्रॉमिस किया बी ने, ये प्रॉमिसर है, ये प्रॉमिसी है, और बी ने प्रॉमिस किया कि जो भी प्रॉपर्टी से रेंट आएगा, आप ये ट्रस्ट वाली बात भी यहाँ पर कर सकते हैं एक तरह से, ठीक है जी। सी जो कि ए का सन है, एज सन, बी ने वादा किया ए से कि इस प्रॉपर्टी में से जो भी रेंट आएगा वो मैं तुम्हारे बेटे को दूँगा, और ए ने अपनी जो प्रॉपर्टी है वो गिरवी रख दी किसके पास? बी के पास। यहाँ पर contract हुआ ए और बी के बीच में, जबकि जो सी है वो स्ट्रेंजर टू contract है, लेकिन स्ट्रेंजर टू contract होने के बावजूद भी वो मुकदमा कर सकता है बी के ऊपर। और इसके साथ ही हमारी last exception, the sixth one, sixth exception, assignee. Assignee का कंसेप्ट समझते हैं पहले कि असाइनी कौन होता है। सबसे पहले तो असाइनी वो होता है जिसके हक में कोई राइट दिया गया हो, जिसको कोई राइट दिया गया हो, उसे आप असाइनी कहते हैं। ए ने बी को अपना कोई राइट, हक बी को दे दिया। यहाँ पर ए असाइनर है और बी असाइनी है, ठीक है जी। जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को अपना कोई हक दे देता है तो जो व्यक्ति हक देता है उसे असाइनर कहते हैं और जिस व्यक्ति को हक दिया जाता है उसे असाइनी कहते हैं। कंसेप्ट क्लियर हो गया तो आगे बढ़ते हैं।
ये तो असाइनर असाइनी का कंसेप्ट है। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं। आपने बिल ऑफ एक्सचेंज के बारे में तो पढ़ा है कई बार, प्लस टू से पढ़ते आ रहे हैं, प्लस वन प्लस टू से। ए ने बी को एक बिल ऑफ एक्सचेंज दिया, बिल ऑफ एक्सचेंज। ए ने बी को एक बिल ऑफ एक्सचेंज दिया कि मैं तुम्हें पेमेंट करूंगा, मैं तुम्हें पेमेंट करूंगा तीन महीने बाद। What is this? Bill of exchange. ये कौन है यहां पर? ये बिल ड्रॉ करने वाला है और दूसरा the one person is the drawer and other one is the drawee. A ने बी को बिल ऑफ एक्सचेंज दिया, जो बी है उसने ये बिल आगे सी को एंडोर्स कर दिया। एंडोर्समेंट का कंसेप्ट भी पढ़ा है आपने। एंडोर्स कर दिया, एंडोर्स कर दिया मतलब कि ये जो बिल है अब मैं नहीं लूंगा, अब इस बिल की पेमेंट तुम ले लेना, वन थाउजेंड रुपीज की पेमेंट अब तुम ले लेना। यहां पर बी अपना हक किसको दे रहा है? सी को दे रहा है। B is assignor and B is the assignee. ठीक है जी। बी अपने पैसों का हक, बिल ऑफ एक्सचेंज का जो हक है वो किसको दे रहा है? वो सी को दे रहा है। B is the assignor and C is the assignee. लेकिन contract किन दोनों के बीच में हुआ है? पेमेंट का contract किसके बीच में हुआ है? contract ऑफ पेमेंट हुआ है ए एंड बी के बीच में। तो फिर सी क्या है? सी तो एक stranger टू contract है। तो कल को अगर ए पेमेंट ना करे, अगर ए पेमेंट ना करे तो क्या सी ए को स्यू कर सकता है? Yes, can sue A. C can sue A.
ठीक है जी? contract चाहे ए और बी के बीच में हुआ है, लेकिन जो सी है वो stranger to contract होने के बावजूद भी ए को स्यू कर सकता है। These are the six exceptions of stranger to contract. General rule क्या है कि जो stranger to contract है वो स्यू नहीं कर सकता, लेकिन छह एक्सेप्शनल केसेस में जो stranger to contract है वो स्यू कर सकता है। और वो केसेस कौन से हैं? Trust, marriage settlement, partition of Hindu undivided family, agency का केस हो या फिर इमूवेबल प्रॉपर्टी को गिरवी रखने का केस या फिर असाइनी का केस, इन सब केसेस में जो stranger to contract है वो स्यू कर सकता है। नेक्स्ट टॉपिक इसमें हमारा आता है unlawful consideration and object. Unlawful consideration and object. मैं आपको बता चुकी हूँ कि contract जो विदाउट कंसिडरेशन होता है वो माननीय नहीं होता, ना ही विदाउट कंसिडरेशन contract माननीय होता है, बल्कि जिस contract का जो कंसिडरेशन या ऑब्जेक्ट है वो अनलॉफुल हो, गैर कानूनी, गैर कानूनी कंसिडरेशन या ऑब्जेक्ट हो, ऐसा एग्रीमेंट हो जाता है वॉइड। जिस contract का कंसिडरेशन या ऑब्जेक्ट अनलॉफुल हो वो contract वॉइड कहलाता है। हमारा इसका सेक्शन है सेक्शन 23, और सेक्शन 23 क्या कहता है कि इन इन केसेस में, कौन से केसेस में, पाँच केसेस में, इन फाइव केसेस में कंसिडरेशन या ऑब्जेक्ट को अनलॉफुल माना जाएगा, अनलॉफुल माना जाएगा, और अनलॉफुल माना जाने की वजह से ऐसे एग्रीमेंट्स वॉइड हो जाएँगे। वो पाँच केसेस कौन से हैं? फर्स्ट केस, फर्स्ट केस है if an act is forbidden, if an act is forbidden by law. Forbidden का मतलब क्या होता है?
रोक, रोकना। अगर किसी कानून ने किसी कार्य के ऊपर रोक लगाई है तो ऐसा एक्ट जो होता है, ऐसा कार्य जो होता है, उसे अनलॉफुल माना जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम आईपीसी की बात करें, Indian Penal Code, Indian Penal Code कहता है कि किसी को मारना, किसी की जान लेना, किसी का मर्डर करना या फिर किसी को फिजिकली हार्म करना, शारीरिक तौर पे किसी को नुकसान पहुंचाना, ये सब गलत है। आईपीसी इन सब चीजों को रोकता है। इसीलिए ऐसे कार्य अगर करे जाते हैं या ऐसे कार्य करने का एग्रीमेंट किया जाता है, ए ने बी से कहा कि तू सी को मार दे, मैं तुझे एक लाख रुपए दूंगा, क्योंकि मारने का जो एक्ट है वो लॉ ने रोक रखा है, फॉरबिड कर रखा है, इसीलिए ये कार्य अनलॉफुल है, ये अनलॉफुल कंसिडरेशन है, इसका जो उद्देश्य है वो अनलॉफुल है, गैर कानूनी है, जिस वजह से ऐसा एग्रीमेंट जो है इसको वॉइड माना जाएगा। दूसरा केस कौन सा है? Second case, if an act defeats the provisions of law, ये कल करेंगे। अभी इफ इट इज फ्रॉड्यूलेंट, पहले ये वाला पार्ट कर लेते हैं। This one is a bit less lengthy. If it is fraudulent, अगर आप किसी एग्रीमेंट के थ्रू किसी को धोखा, किसी के साथ धोखाधड़ी कर रहे हैं, चीटिंग कर रहे हैं, धोखा कर रहे हैं किसी के साथ, ऐसा एग्रीमेंट वॉइड माना जाएगा। प्रिंसिपल एजेंट का कंसेप्ट हमने जस्ट अभी अभी डिस्कस किया, वही प्रिंसिपल एजेंट यहाँ पर है। प्रिंसिपल के पास ना एक लैंड है, एक जमीन है। एजेंट क्या करता है, ये ए है और ये बी है। एजेंट क्या करता है, ए को बिना बताए ये जो ए का लैंड है वो सी को सेल कर देता है, बिना ए को बताए ए का लैंड सी को सेल कर देता है।
ए को पता भी नहीं कि जो ए का लैंड है वो सेल हो चुका है। यहाँ पर बी ने ए के साथ क्या किया? धोखा किया, चीटिंग करी। ऐसा एग्रीमेंट जो है, जो बी और सी के बीच में हुआ है, agreement between B and C is void. B और सी के बीच में ये जो एग्रीमेंट हुआ है ये वॉइड है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ए के साथ धोखा किया गया है, धोखे की बुनियाद पर ये contract किया गया है, इसीलिए दिस एग्रीमेंट इज वॉइड. बाकी तीन केसेस हम कल डिस्कस करेंगे।